चाहता है हम ना रहे कभी यारों के बिन।
कैसे हो मेरे दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका मेरी इस नई वीडियो में। आज मैं आपको लेके चलता हूँ अजमेर, सिटी ऑफ राजस्थान। जी हाँ, बहुत ही अच्छी सिटी लगी मुझे ये। चलिए मैं आपको पूरा का पूरा अपना एक दौरा करा देता हूँ, किस तरह मैं वहाँ पे गया, मैंने क्या क्या करा। तो स्टार्ट करते हैं। सराय रोहिल्ला से हमने ट्रेन पकड़ी अजमेर के लिए। मैं और मेरे साथ मेरे 3 दोस्त और गए थे, जिसमें आपको मेरे अलावा पूरी वीडियो में मेरे 2 दोस्त तो दिखेंगे। जो तीसरा दोस्त था वो पूरा अच्छा दोस्त नहीं कहलाता मेरा, वो ज़्यादा मेरा कैमरामैन कहलाता है। चलिए मैं आपको आगे लेके चलता हूँ। तो दोस्तों मैं अपने दोस्तों को इंट्रोड्यूस कर देता हूँ। सबसे पहले मैं तो दिख ही रहा हूँ आपको समीर, ये है शदाब और ये है आमिर। तो सबसे पहले यहाँ पे हम जाते हैं, इसको बोलते हैं Taragarh pahadi. तो ये काफ़ी ऊंची है और काफ़ी अलग है और यहाँ से अजमेर का बहुत बड़ा हिस्सा बहुत ही खूबसूरत नज़र आता है। चलने में भी काफ़ी मज़ा आता है, ट्रैकिंग की यहाँ पे। ये अजमेर का कोई सा फोर्ट है, यहाँ से हम वापस जा रहे हैं। आप मुझे देख रहे होंगे यार, यहाँ पे मैं काफ़ी पतला लग रहा हूँ क्योंकि ये वीडियो 2016 की है और मैंने वीडियो बना तो दी थी बट अपलोड नहीं करी थी, कोई रीज़न होगा। मेरे दोस्त मेरा गन्ने का जूस भी पी जाता है। यहाँ पे हमारी वॉइस क्वालिटी बिल्कुल ख़राब आ रही थी, माइक शायद ख़राब था उस टाइम पे, तो वो मैंने नहीं डाली है। घूमते घूमते थक गए थे तो सोचा खेल लेते हैं, तो हमें बॉल तो मिली नहीं, हम वॉलीबॉल खेलने लगे वहाँ की वाटर बॉटल से। वहाँ पे मैं पहली बार तांगे में बैठा था और मुझे आगे बैठना था या मैं गलती से बैठ गया मुझे पता नहीं लगा आज तक। ये आ गई है अनासागर झील। यहाँ पे टूरिस्ट आते हैं, झील में बोटिंग करते हैं, हम लोग भी गए, आप देख सकते हो। 12 मार्च आ चुकी है। जी हाँ, मेरा बर्थडे था तो मेरे दोस्त मुझे ठीक 12 बजे विश करने आ गए हैं। सेलिब्रेट भी किया था बट मैं वीडियो में शो नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि जो कैमरामैन है वो भी सेलिब्रेट करने आ गया था।
आपकी नॉलेज के लिए मैं आपको बता देता हूँ, अजमेर में इतनी ज़्यादा ठंड नहीं होती है जितनी दिल्ली में या यूपी में होती है। गर्म ही रहता है मौसम वहाँ पे ज़्यादातर। जी हाँ, हम दरगाह आ चुके हैं जो अजमेर शरीफ की मेन दरगाह है, जिसका नाम है
ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती।
यहाँ पे काफ़ी भीड़ रहती है और कई बार यहाँ बॉलीवुड के सेलिब्रिटी दिख जाते हैं, हालांकि हम देख नहीं पाए हैं, सुना है यहाँ पे काफ़ी आते रहते हैं। और ये गोलमाल फन अनलिमिटेड का एक सीन करते हुए अरशद वारसी को बीच में छोड़ के जाते हुए। और दोस्तों ये जो जगह है वो है Dhaai din ka jopdha. जी हाँ, ये 2.5 दिन में पूरी तरह तैयार हो चुका था, जैसा कि इतिहास बताता है। वहीं पे हम कुछ देर बैठे, उसके बाहर आने के बाद कुछ फ़ोटो सेशन कर रहे थे। तुम्हारा भाई स्टाइल बहुत मारता है पूरी वीडियो में, दिख रहा है ना? कमेंट करके बताना कैसा लगा आपको मेरा स्टाइल और कैसी लगी वीडियो। लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को यार ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो ताकि कुछ फ़ायदा हो जाए तुम्हारे भाई की वीडियो का। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।